हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं TATA POWER और TATA MOTORS, इन दोनों शेयरों के बारे में। दोनों में अगर आप देखेंगे तो आज आपको एक अच्छी तेज़ी बनती हुई देखने को मिली। TATA MOTORS ने तो डेफिनेटली आज आउट परफॉर्म किया है, TATA POWER उसके मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा नहीं चल पाया, बट कह सकते हैं कि देखिए तेज़ी जो है वो अब आपको इन दोनों काउंटर्स के अंदर बनती हुई देखने को मिल रही है। और अब एक इतनी बढ़िया खबरें निकल के आ रही है दोनों शेयरों के ऊपर, जो कह सकते हैं कि अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों चर्चा करने वाले हैं हम 19 जुलाई के टारगेट्स के बारे में भी, तो वीडियो वैसे ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर दोस्तों आप चैनल से पहली बार जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों डेफिनेटली आज काफ़ी शानदार आपको बाजार के अंदर तेज़ी बनती हुई देखने को मिली। बाजार को अगर आप देखेंगे तो जिस प्रकार से आज ऊपर जाते हुए देखने को मिले वो डेफिनेटली काफ़ी शानदार था। और कह सकते हैं कि हाँ, अब आपको वापस से बाजार के अंदर मोमेंटम चेंज होता हुआ देखने को मिल रहा है। मार्केट जो पहले लगातार आपको नीचे जाता हुआ देखने को मिल रहा था, अब कह सकते हैं कि बाजार इस डायरेक्शन में यानी आपको काफ़ी ऊपर जाता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड डेफिनेटली ये काफ़ी पॉजिटिव साइन होते हैं। जब भी देखिए मार्केट इस तरह से ऊपर जाता है तो स्टॉक्स के अंदर भी रिएक्शन डेफिनेटली आता हुआ देखने को मिलता ही है। तो चलिए सबसे पहले अगर बात करते हैं यहाँ पे TATA POWER के ऊपर। सो फ्रेंड्स, TATA POWER में आज अगर आप देखेंगे तो तेज़ी बनने की पूरी कोशिश हुई, तेज़ी बनी भी सही, लेकिन हाँ वो एक बहुत बड़ी तेज़ी जो यहाँ पर मिस आउट है वो अभी भी आपको आती हुई देखने को नहीं मिली। आज अगर आप देखेंगे शेयर का हाई था 228.90 का और इस लेवल के आसपास थोड़ा सा स्टॉक ने कंसोलिडेट किया है। शुरुआत में इस लेवल के आसपास कंसोलिडेट किया और उसके बाद आपको इस लेवल के आसपास कंसोलिडेट किया। What's the good thing? Good thing यही है कि शेयर ने आज भी तेज़ी दिखाई, प्लस 225 के लेवल को नहीं तोड़ा नीचे में। याद रखिए, मैंने आपको पहले भी, अगर आप मेरे वीडियोस लगातार फॉलो करते हो तो मैंने आपको ये कहा था कि दो सौ पच्चीस रुपये के ऊपर ये टिक जाए, थोड़ा बहुत भी टिक जाएगा तो आप मान के चलिए यहाँ पर बड़ी तेज़ी होती हुई देखने को मिलेगी। और एक महीने में लगातार इस पर वीडियोस बनाए और अगर आपने फॉलो किया है तो डेफिनेटली रिटर्न्स भी अगर आप देखेंगे तो 16.83% के मिले हैं आपको। तो ये इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए मार्केट को समझना पड़ेगा आपको। मार्केट के अंदर जब भी मौके मिलेंगे उसको हम ज़रूर यहाँ पर शेयर करेंगे। बट इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। अगर आप पेशेंस रखेंगे तो आप पैसा कमा पाएंगे। और अभी अगर यहाँ पर की देखा जाए यहाँ पर मार्केट में पैसा कमाने की, तो वो क्लियरली पेशेंस है। जिन लोगों ने देखिए इस लेवल पर लेने की चेष्टा करी आज इन लेवल्स पर बेच सकते हैं। लेकिन जो यहाँ पर अगर गिरावट से आप डर जाएंगे, मार्केट का फिनोमिना है तो अगर तेज़ी होगी तो गिरावट भी होगी होगी, लेकिन यहाँ पर दोनों तरफ आपको जब मूव आते हुए देखने को मिलते हैं तो हर मूव को पकड़ना ये बेहद मुश्किल होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन यहाँ पर मुश्किल को आसान बनाने के लिए तो वीडियोस आते हैं, बट ठीक है, उसके बारे में और आगे बात करेंगे। इंपॉर्टेंट क्या है कि जिस प्रकार से TATA POWER ने आज यहाँ पर 228.90 के आसपास का लेवल टच किया, इससे अच्छी बात यही निकल के आती है कि हाँ शेयर कोशिश कर रहा है। शेयर के अंदर डेफिनेटली अभी भी रेजिस्टेंस बहुत सारे हैं। और अगर इसकी मैं बात करता हूँ देखिए कॉल की अनवाइंडिंग की, तो आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा कि शॉर्ट कवरिंग तब चालू होगी जब शेयर यहाँ पर क्लियरली आपको दो सौ तीस रुपये के ऊपर ट्रैवल करना, करता हुआ देखने को मिलेगा। 225 के ऊपर भी, 225 भी एक बेसिक रेजिस्टेंस था जिसको क्रॉस किया, और अभी अगर आप देखेंगे तो उसने डेफिनेटली उसको आप यहाँ पे ऊपर ही चलता हुआ देखने को मिल रहा है। लेकिन क्योंकि आज एक गैप अप होता हुआ देखने को मिला और उस गैप अप के बाद सस्टेन हो गया वो गैप अप, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है कि शेयर दोस्तों जब तक आपको इन लेवल्स के ऊपर यहाँ पे मूव करता हुआ देखने को मिल रहा है, यानी दो सौ अट्ठाईस रुपये, दो सौ उनतीस रुपये और दो सौ तीस रुपये, ये जो तीन लेवल्स है इनको जिस तरह से यहाँ पे क्रॉस कर देगा, आप मान के चलिए तेज़ी आपको देखने को मिलेगी। और तेज़ी का क्या है, अगर आप लास्ट छः महीने के अंदर देखेंगे तो एग्जैक्टली तेज़ी चालू कब हुई थी, जब शेयर ने इन लेवल्स को क्रॉस किया था। और अभी यहाँ पर दिख रहा है कि हाँ शेयर कोशिश कर रहा है ना, आप मान के चलिए कभी भी एक बड़ी तेज़ी की शुरुआत आपको होती हुई देखने को मिल सकती है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो TATA POWER एक ऐसा कंपनी है जिसके अंदर आप विश्वास करके चल सकते हैं। अब फाइनेंशियल्स बहुत इंपॉर्टेंट रह जाते हैं क्योंकि याद रखिएगा कंपनी के Q1 के नंबर्स निकल के आने वाले हैं और Q1 के ऊपर लगातार आपको देखने को मिलेगा, जो भी अपडेट्स आ रहे हैं वो आपको मैं शेयर कर रहा हूँ। लेकिन इस बार के नंबर्स दोस्तों अगर पॉजिटिव निकल के आ गए, because last time जब कंपनी ने नंबर्स निकाले थे तो अगर आप नंबर्स को यहाँ पे पढ़ेंगे तो आपको साफ साफ देखने को मिलेगा जून 2021 के जब नंबर्स आते तो कंपनी का पचपन परसेंट सालाना प्रॉफिट, माफ कीजिएगा रेवेन्यू बढ़ता हुआ देखने को मिल गया। यहाँ पे कंपनी का नेट इनकम नब्बे परसेंट तक बढ़ गई थी। तो पिछला साल तो कंपनी का बहुत शानदार रहा, लेकिन इस बार का जो साल रहने वाला है वो बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि कंपनी किस प्रकार की ग्रोथ दिखाती है, किस प्रकार की गाइडेंस देती है। और अगर वो गाइडेंस अच्छी निकल के आ गई तो आप मान के चलिए जो आप प्राइस 227 के देख रहे हैं वो 257 भी होगा, 277 भी होगा एंड होपफुली 300 भी होगा। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, जस्ट मार्केट को संभलना पड़ेगा। अब यहाँ पर अगर बात कर लेते हैं स्टॉक के टारगेट के बारे में, because as such बहुत बड़ी जो खबरें आपको आती हुई देखने को मिली है वो ज़्यादा TATA MOTORS की साइड आई है, तो उसको भी कवर करेंगे अभी। लेकिन TATA POWER अब इन लेवल्स पर आखिर करे क्या, जिन लोगों ने ये एक महीने की रैली मिस आउट कर दी है, तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपके पास TATA POWER है तो आप जस्ट होल्ड करिए। देखिए प्रॉफिट लेना ना लेना वो आपका एक पूरा माइंडसेट है, लेकिन अगर मैं आपको कहता हूँ कि हाँ यहाँ से बढ़ने के चांसेस और है तो डेफिनेटली देखिए वो बात गलत नहीं है। ज़रूर शेयर में आपको मूव आता हुआ देखने को मिला है पिछले एक महीने में, और जिन्होंने यहाँ पे लिए सत्रह परसेंट रिटर्न बहुत होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अगर यहाँ से थोड़ा बहुत और मूव दिखता है, मुझे लगता है कि 235 तक आपको इस हफ्ते के एंड तक स्टॉक का प्राइस ज़रूर जाता हुआ देखने को मिलना चाहिए। ज़्यादा बड़ी भी तेज़ी मैं एक्सपेक्ट क्यों नहीं कर रहा हूँ, because market में आपको इतनी तेज़ी आ गई तो प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस मार्केट में बनेंगे बनेंगे। तो वो प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस अगर मार्केट में आते हैं तो वहाँ पर भी हमारा प्रॉफिट बच जाएगा। इस प्रकार से हमको पोजीशन बनानी है, तो डेफिनेटली इसलिए ये जो स्टॉक है मैं आपको रिकमेंड करके बैठा रहने की कहता हूँ, होल्ड करने की कहता हूँ, because यहाँ पर सही लेवल्स पर अभी भी दिख रहा है, एज सच बहुत महंगा नहीं हुआ है। 235 मेरा टारगेट है। कल की बात करूँ तो कल मुझे लगता है कि स्टॉक के अंदर फिर से तेज़ी बन सकती है। स्टॉक में नीचे का सपोर्ट आता है दो सौ पच्चीस रुपये का, ये होगा फर्स्ट सपोर्ट या फिर स्टॉप लॉस आप मान के चलिए चलिए, और यहाँ पे टारगेट होगा कल का दो सौ तीस रुपये का इवेंचुअली, because मुझे लगता है कि ये जो टारगेट है ये अचीव ज़रूर होना चाहिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर जो है TATA MOTORS.
तो आज दोस्तों TATA MOTORS के अंदर एक बेहद शानदार तेज़ी बनी, साढ़े चार सौ रुपये का लेवल टच कर लिया और TATA MOTORS अब एक महीने में 18% की रिटर्न आपको देता हुआ देखने को मिल रहा है। दोनों शेयर के ऊपर लगातार देखिए मैं वीडियो बना रहा हूँ और वो डेफिनेटली आप यहाँ पे देख भी रहे हैं। पर इंपॉर्टेंट क्या है कि TATA MOTORS जिस प्रकार से आज बढ़ता हुआ देखने को मिला है, ये बहुत शानदार तेज़ी है। आज शेयर का हाई बना 453.80 का, वहाँ से ज़रूर थोड़ा नीचे आया, लेकिन जिस प्रकार से दोस्तों आज TATA MOTORS ने यहाँ पे परफॉर्मेंस की है, बाकी सारे ऑटो स्टॉक्स को छोड़ के TATA MOTORS आज बेहद शानदार करता हुआ देखने को मिला है। और कह सकते हैं कि वो जो तेज़ी यहाँ पे स्टॉक पीछे रह गया था, I think अब कवर अप करने की कोशिश करने वाला है, बिल्कुल करने वाला है। अब इसके ऊपर एक खबर आई है, सबसे पहले तो हम उसको देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों क्या है, Cipla Tata Motors among six stocks that can deliver strong returns in near term. तो ये रिपोर्ट जो आती हुई देखने को मिली वो इकोनॉमिक टाइम्स की तरफ से आती हुई देखने को मिली है। और जो रिपोर्ट के मुताबिक अगर हम देखें तो मनी मेकिंग आइडियाज़ बताते हुए देखने को मिले हैं और इसमें एक जो नाम है वो TATA MOTORS का है। दूसरा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जी एंटरटेनमेंट का टारगेट देते हुए देखने को मिले हैं। ये जी एंटरटेनमेंट के बाद TATA MOTORS बहुत इंपॉर्टेंट है। TATA MOTORS का टारगेट जो दे रहे हैं वो चार सौ सत्तर रुपये का दे रहे हैं, बट किस बेसिस पे दे रहे हैं ये अब आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो देखिए जिस प्रकार का आपको अप ट्रेंड आता हुआ देखने को मिला, एक रैली आती हुई देखने को मिली है, वो तो अनडाउटेडली बहुत बढ़िया था, लेकिन स्टॉक ने सेलिंग प्रेशर बहुत देखा है हायर लेवल से। मीडियम टर्म में अगर स्टॉक के टेक्सचर की बात करें तो यहाँ पर पॉजिटिव साइड पर ही रहता हुआ देखने को मिलेगा। स्टॉक अभी कंफर्टेबली अपने ट्रेडिंग कर रहा है अबाउ 50 डी एम ए, 20 एस एम ए, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक हायर बॉटम फॉर्मेशन का इसमें बन, पोजीशन बनती हुई देखने को मिल रही है। अब इसमें ब्रेकआउट मारने की रेंज तो यही है कि स्टॉक अगर जिस प्रकार से अभी टिका हुआ है, अगर इन लेवल्स पर आपको ये टिका हुआ देखने को मिलता है और स्टॉक का जो की सपोर्ट है वो 425 का है, अगर इसके ऊपर ये टिक गया तो आप मान के चलिए आप इवेंचुअली जो टारगेट देखेंगे वो 470 के देखेंगे। और ये टारगेट जो आता हुआ देखने को मिला है, ये आता हुआ देखने को मिला है श्रीकांत चौहान की तरफ से, ये head of equity research Kotak securities. So Kotak securities की तरफ से बेसिक के टारगेट्स आपको आते हुए देखने को मिल रहे हैं। कह सकते हैं कि अपने आप में TATA MOTORS एक वैल्यूएबल पिक है भी सही, because stock ने बहुत ज़्यादा गिरावट दिखा दी है। और जो बाकी स्टॉक्स को, ऑटो स्टॉक्स को देखेंगे आप, जो अपने ऑलमोस्ट 52 वीक हाई पे आपको ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहे हैं, TATA MOTORS ने उतना परफॉर्मेंस अभी तक नहीं दिखाया। पाँच सौ छत्तीस रुपये का इसका बावन हफ्तों का आई है, जिससे अभी भी आपको ऑलमोस्ट 70 पॉइंट्स नीचे ही कारोबार करता हुआ देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली यहाँ पर अभी भी जगह है अगर आप बाकी ऑटो स्टॉक्स को कंपेरिजन करते हैं TATA MOTORS के साथ। अब यहाँ पर बात करते हैं स्टॉक के टारगेट के ऊपर। सी TATA MOTORS के लिए भी आने वाले दिन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। कंपनी के फर्स्ट क्वार्टर के नंबर्स निकल के आएंगे, नंबर्स पॉजिटिव आने चाहिए, इसकी एक्सपेक्टेशन लगा के चल सकते हैं। Because last time अगर आप देखेंगे तो ख़राब सिचुएशन कब से चालू हुई थी, जब जून के नंबर्स निकल के आए थे। जून के नंबर्स अगर आप देखेंगे तो भले 107% आपको यहाँ पे दिखा रहा है, जून से नहीं मार्च से, लेकिन कंपनी का दोस्तों एक बहुत बड़ा लॉस आ गया था।
वो लॉस को देखिए कम करते करते कंपनी ने बहुत काम किया, लेकिन अभी तक अगर आप देखेंगे तो कंपनी के पास एक हज़ार करोड़ का लॉस है। उस एक हज़ार करोड़ के लॉस को कंपनी अब डेफिनेटली इस क्वार्टर में कितना कम कर पाती है वो देखने लायक बात होगी, बिकॉज़ दिसंबर के क्वार्टर में कंपनी के पास पंद्रह सौ करोड़ का लॉस था, जिसको सिर्फ पाँच सौ करोड़ ही कह सकते हैं कि कंपनी कम कर पाई। तो इस बार भी क्या पाँच सौ करोड़ कम कर पाती है या फिर पूरा कंपनी लॉस खत्म कर देती है, वो देखने वाली बात होगी। दूसरी बात यह कि रेवेन्यू बढ़ना चाहिए। देखिए कंपनी का रेवेन्यू अगर आप देखेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जरूर बढ़ता हुआ देखने को मिला। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस जो 72,000 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था वो बढ़ के 78,000 हो गया, लेकिन साल भर साल में अगर आप देखेंगे तो डिक्लाइन आता हुआ देखने को मिला है साढ़े ग्यारह परसेंट का पिछले क्वार्टर में। जून 2021 में कंपनी का रेवेन्यू छियासठ हज़ार करोड़ का था। अब देखना पड़ेगा कि इस बार कितना निकल के आता है। अगर इस बार उससे भी कम निकल के आ गया तो ये दिक्कत वाली बात है, वो ज़रूर देखने लायक बात होगी। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि सलाह मेरी इसमें यही है कि बने रहिए, इवेंचुअली स्टॉक बढ़िया कर रहा है। शेयर में एक जना अगर आपने अच्छी पोजीशन बना रखी है तो चार सौ चालीस रुपये का एक स्टॉप लॉस लेके बने रहिए। मार्केट में देखिए थोड़ी बहुत गिरावट आपको कभी भी आती हुई देखने को मिल सकती है, वहाँ पर इन स्टॉक्स के अंदर भी गिरावट बनती हुई देखने को मिल सकती है। लेकिन मुझे लगता है कि अब जो शेयर्स है जो यहाँ पे नहीं चल पाए हैं मार्केट की इस थोड़ी बहुत रैली, छोटी सी रैली के अंदर, वो डेफिनेटली अब यहाँ पे आउट परफॉर्मेंस की तरफ जाते हुए देखने को मिलेंगे। एंड क्योंकि देखिए अब माहौल आपको क्यू वन का आता हुआ देखने को मिल रहा है, सत्ताईस तारीख को इसके भी नंबर्स निकल के आने वाले, तो वो डेफिनेटली उसके ऊपर भी थोड़ा बहुत आपको चलता हुआ देखने को मिलने वाला है। तो बिल्कुल जिनके पास भी शेयर है बने रहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कल का मेरा टारगेट होने वाला है करीबन फोर फिफ्टी फाइव और फोर फिफ्टी एट का। बड़े टारगेट्स नहीं होंगे क्योंकि तेज़ी हो गई है, नीचे में थोड़ी बहुत गिरावट की एक्सपेक्टेशन करके चल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends watching this video.